अब मैं 2021-22 के लिए कुछ प्रमुक्ष योजनाएं कारेक्टरम प्रस्तुत करूँगा उनका विवरन प्रस्तुत करूँगा जो 21-22 के बजट का अभिन हिस्सा है अध्यक्ष महुदा है जैसा कि मैंने आरंबेक वक्तवे में उल्लेक किया था कि आजादी की सालगिर है कि 75 वी वर्षकाट के अवसर पर आगामी वर्ष देशबक्ती के वातरवन से उत्प्रोत रहेगा इसलिए मुख्यमंतरी अर्दिल केजरवाल जी के नितरतु में सरकार ने निने लिया है कि दिल्ली सरकार भी इस अवसर को एवस्मरिणिये बनाने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ेगी और जैसा कि मैंने बताया कि 75 साल पूरे होने से ठीक 75 सब्था पहले से देशबक्ती के कारिक्रम शुरू हो जाएंगे आगा भी 12 मार्स से दिल्ली में देशबक्ती की एक कारिक्रमों की स्रंखला शुरू होगी और पूरी दिल्ली अभूतपूर तरीके से इस वर्ष को आनबानशान के साथ मनाएगी इस क्रम में देशबक्ती बजट से समंदित कुछ और महत्कून प्रस्ताव मैं इस सदन के समक्ष रख रहा हूँ 12 मार्स से सुरूर है देशबक्ती आज़ून की संखला में अगले 75 सब्था तक पूरी दिल्ली में कारिक्रम शुरू किये जाएंगे लिखे गे उनके सपने हमारे नौजवानों के लिए पूरे देश के नौजवानों के लिए आज भी प्रेड़ना का स्टोत रहते हैं शहीद भगस सिंग जी ने अपनी जेल डारी में लिखा था कि अगर बहरों को सुनाना है तो धमाका करना ज़रूरी है अजाधी के 75 ने साल में शहीद भगस सिंग जी के प्रेड़े जीवन पर कारिक्रमों के लिए अलग से 10 करोर रुपई का बज़ट हम रख रहे हैं ताकि उनके जीवन पर कारिक्रमों, भगसिंग जी के जीवन पर कारिक्रमों के जरिये, हम चाहते हैं कि देश की वर्तवान युवाशक्ति उनके जीवन से प्रेणा ले सके, और इस भाव के साथ जिये, कि हम मरेंगे भी तो दुनिया में जिन्दगी के लिए, हम मरेंगे भी तो दुनिया में जिंदगी के लिए सब को जीना सिखा जाएंगे मरते मरते ये ना समझो ये ना समझो कि भगत फासी पर लटकाया गया सैकड़ा भगत बन जाएंगे मरते मरते इस उद्धेशे के साथ एक अलग से पूरा कारिक्रम शहीद भगत सिंग जी को समर्पित चलेग का पूरी कारिक्रमों की संखला इसी तरह देख्ष महुद है भारत की आजादी से लेकर आजाद भारत की रूप रेखा बनाने का काम बाबा साहब धीमराव अमेटकर ने जिस तरह किया वो भी अपने आप में संगर्ष देश भक्ती और दूर दर्शता की एक बहुत को उनके सपनों के संविधान और हिंदुस्तान को आज की युवा पीड़ी तक ले जाने के लिए आजादी की 75 वी वर्ष गाठ के अवसर पर अलग से कारिक्रम होंगे और उसके लिए भी मैं अलग से बजट में 10 करोड की प्रस्तावना कर रहा हूँ इसके जरीए हमारा मकसद है कि आजादी के 75 वे साल में बाबा सहब को याद करते हुए हर एक हिंदुस्तानी ये कहता हुआ पाया जाए कि रुत्बा मेरे सर को तेरे संविधान से मिला है ये सम्मान भी मुझे तेरे संविधान से मिला है औरों को जो मिला है वो मुकदर से म मिला होगा हमें तो मुकदर भी तेरे संविधान से यह बाबा साहब की देन है इस देश में कि हर व्यक्ति को सम्मान मिल सके यह बाबा साव ने दिया है उसको याद करते हुए हम आजादी के 75 वी वर्ष गाठ में उसको सम्मान करते हुए और उसको और स्थापित करने के तिरंगा दिली के आस्मान को पूरे आस्मान को तिरंगे से सजाए हम लोग जब दिली के कनवपले से गुजरते हैं तो हम सब ने देखा है वहाँ एक शांदार तिरंगा बहुत उचाई के साथ में लहराता हुआ देखा है हमें 200 फिट की उचाई पर वह तिरंगा है और हम सब वहाँ से निकलते हैं कोई भी हिंदुस्तानी वहाँ से निकलता है उसका मन देश भक्ती से वह प्रोथ हो जाता है हाल में मैंने नसुटी में लगभग इसी उचाई 160 फिट की उचाई के एक तिरंगे का दोजारों किया और उसको देखके भी वहाँ से निकलने वाले द अपने घर से थोड़ी दूर के लिए भी लिख ले तो उसको कहीं न कहीं आस्मान में तिरंगा उचा तिरंगा लहराता हुआ दिखाई देना चाहिए और इसके लिए पूरी दिल्ली में 500 इस्थानों पर शांदार तिरंगे लहराने के आप इन 500 तिरंग्नों के साथ अधिश महुदे इन 500 तिरंगों के साथ आस्मान की उचाईयों में लहराते इन 500 तिरंगों के साथ हम अपनी दिल्ली को आजादी के 75 साल में इस तरह से सजाएंगे कि आप दिल्ली में भलेई एक या दो किलोमीटर अपने घर से बाहर जाने के लिए निकलें आपको कहीं शांदार तिरंगा लहराता हुआ नजर आयर आपके अंदर देशबक्ती की ज्वाला पढ़ा किते हैं आपके अंदर देशबक्ती का रुमांच पढ़ा किते हैं इसके लिए बजट में में 45 करोण रुपे का अलग से प्रस्ताव नहीं कर दो